सबसे पहला नंबर प्रश्न काफी जबरदस्त प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है, आपको सोच समझ करके जवाब देनी है। वैसे तो क्वेश्चन काफी ही आसान है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है, यानी कि कौन ऐसी संख्या है जिसे हम लोग पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं। यहाँ पे देखिए ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, जो बच्चे ऑप्शन सी देंगे उन्हीं का बिल्कुल करेक्ट उत्तर होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे वन बटे रूट नाइन दिया गया है तो रूट नाइन को हम लोग बाहर कर सकते हैं, वन बटे थ्री हो जाएगा। फिर यहाँ पे देखिए यहाँ पे भी रूट नाइन दिया गया है तो रूट नाइन को हम लोग बाहर कर सकते हैं, और यहाँ पे देखिए वन बटे रूट फाइव दिया गया है तो रूट फाइव को हम लोग बाहर नहीं कर सकते हैं, इसलिए यह क्या हो जाएगी, अपरिमेय संख्या हो जाएगी। पूरी मेथड को बढ़िया से सोच समझ करके रखिएगा, नहीं तो काफ़ी दिक्कत हो जाएगी। एकदम समझ जाइए कि आपकी परीक्षा में क्वेश्चन छप गया है, भले ही क्वेश्चन का अंक बदल दिया जाएगा लेकिन क्वेश्चन बाहर से आने वाला नहीं है। अगला प्रश्न, सबसे ज़बरदस्त प्रश्न, काफ़ी आसान ट्रिक भी बताएंगे आपको। यदि अल्फा कमा बीटा बहुपद पी इंटू एक्स बराबर x square plus x plus one के शून्य हो तो वन बटे अल्फा प्लस वन बटे बीटा का वैल्यू क्या होगा। काफी आसान तरीके से एकदम दो सेकंड के अंदर बना दीजिएगा। क्या बताना है आपको, वन बटे अल्फा प्लस वन बटे बीटा का वैल्यू बताना है। बिल्कुल आपको एक बट्टा का सिंबल लगाना है और बीच वाले मान आपको ऊपर देना है। बीच वाले मान क्या दिया गया है, एक्स, एक्स का गुणांक क्या है, वन, यानी कि वन, और उसके बाद से आपको क्या करनी है, अंतिम वाला मान लिख देना है। तो नीचे क्या है, वन। और देखिए यहाँ पे आपको बताए थे कि अगर माइनस होगा ना तो माइनस को हटा दीजिएगा, नहीं होगा तो लगा दीजिएगा, तो यानी लगा देंगे, हो जाएगा माइनस वन बटे वन, यानी कि माइनस का वन, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा बाबू, बिल्कुल ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर। क्या हो जाएगा, ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर। काफ़ी इजी है, देखिए एक बार और समझ लीजिए कि कैसे बनाइएगा आप इसे, काफ़ी इजी है। देखिए वन बटे अल्फा प्लस वन बटे बीटा का जब भी वैल्यू पूछेगा तो आपको कुछ भी नहीं करना है, एक बाटा लगा देनी है और बीच वाला का मान आपको लिख देना है। बीच वाला मान क्या है, एक्स है, यानी कि वन से इसमें गुणा किया गया है तो वन, और आपको सी वाला का मान लिख देना है, यानी कि सबसे अंतिम वाला का मान नीचे लिख देनी है, तो वन बटे वन हो गया। लेकिन ध्यान यहाँ पे एक चीज़ देनी है, अगर यहाँ पे माइनस होगा तो माइनस को हटा देंगे, नहीं होगा तो लगा देंगे। तो यहाँ पे माइनस नहीं है, यानी कि माइनस वन बटे वन हो जाएगा, यानी कि माइनस का वन इसका आंसर हो जाएगा। और नहीं तो आप जो है इसे आप सॉल्व करके भी बना सकते हैं। तो सॉल्व करने के लिए आप बना सकते हैं वन बटे अल्फा प्लस वन बटे बीटा, इसे सॉल्व करेंगे तो अल्फा बीटा, क्योंकि इसे इनको जोड़ करेंगे, फिर यहाँ पे आएगा आप बीटा अल्फा, जब बीटा अल्फा हो जाएगा तो अल्फा प्लस बीटा या बीटा प्लस अल्फा का वैल्यू निकाल लीजिए, फिर अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू निकाल लीजिए, तब भाग दीजिएगा, तब आंसर आएगा, है ना। लेकिन आप काफ़ी ईजी आपको तरीका बताया है, उस तरीके से आप निकाल सकते हैं। अगला देखिए, अगला जबरदस्त प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसका दशमलव प्रसार अशांत आवर्ती है। वाह, क्या प्रश्न है, क्या गजब प्रश्न है। अशांत, अशांत के लिए क्या आपको बताए थे कि जिस भिन्न के या जिस परिमेय संख्या के हर की गुणनखंड में दो और पाँच के अलावा कोई दूसरा संख्या आ जाता है वही जो होगी अब क्या क्या होगा, अशांत होगा। तो ध्यान दीजिएगा इसका जो बिल्कुल सही उत्तर क्या होगा, फटाफट बताइए। बिल्कुल ऑप्शन डी नंबर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए पाँच बटे बारह दिया गया है और बारह का जब आप गुणनखंड करेंगे, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे जब बारह को आप लोग गुणखंड कीजिएगा तो ये छः आएगा और यहाँ कीजिएगा तो तीन आएगा और यहाँ से तीन से कीजिएगा तो वन आएगा, यानी कि यहाँ पे दो तो आया लेकिन तीन आ गया है। लेकिन ऐसी होना नहीं चाहिए, केवल दो आनी चाहिए नहीं तो पाँच आनी चाहिए, इसके अलावा कोई दूसरा संख्या आता है तो आसान आवर्ती हो जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। बिल्कुल एकदम एक एक चीज़ को आपको दिमाग में बैठाती जानी है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, काफ़ी ज़बरदस्त प्रश्न की पाई बटे फोर क्या है। आपको हमने बताया है कि पाई ये कौन सी संख्या है बाबू, तो अपरिमेय संख्या है। तो अपरिमेय संख्या में किसी भी संख्या से भाग दीजिएगा, गुणा कीजिएगा, कुछ भी कीजिएगा, जोड़िएगा, वह अपरिमेय ही होता है, यानी कि ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा कि अपरिमेय होता है। बिल्कुल करेक्ट होता है, एकदम आप चुटकियों में बनेगा एकदम। आइए देखते हैं अगला नंबर प्रश्न क्या कह रहा है। काफ़ी ज़बरदस्त प्रश्न है, आप चुटकियों में किसी भी प्रश्न का जवाब दीजिएगा, बस कान में ईयरफोन लगाइए, शांत जगह बैठिए और वीडियो देखिए। काफ़ी ज़बरदस्त क्वेश्चन, यही क्वेश्चन आपकी परीक्षा में एकदम पूछा ही जाएगा बाबू, इससे बाहर आने वाला नहीं है, क्योंकि ये खुद बिहार बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है, है ना। काफ़ी ज़बरदस्त है। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि समानांतर श्रेणी यानी कि ए पी वन बटे थ्री बट कमा पाँच बटा तीन कमा नौ बटा तीन कमा तेरह बटा तीन का सार अंतर क्या होगा, यानी कि डी का वैल्यू बताना है बाबू। बिल्कुल कुछ भी नहीं करनी है, यहाँ से बस आपको दूसरे पद में से पहला पद को घटा देना है, यानी कि दूसरा पद क्या है पाँच बटे तीन है, घटा देना है वन बटे तीन को। तो जब घटाइएगा तो यहाँ पे तीन तीन का लसा यानी कि लघुत्तम हो जाएगा तीन, तो ऊपर क्या हो जाएगा, आप तीन से तीन कट जाएगा, बचेगा वन, तो वन में फाइव से गुणे करेंगे फाइव, और फिर तीन से तीन कट जाएगा बचेगा वन, तो वन से गुणा कर देंगे हो जाएगा यहाँ पे वन। कुछ भी नहीं किया बाबू, भिन्न का घटाव बनाए, ये तो एकदम रसगुल्ला है ना आपके लिए काफ़ी, ये तो भिन्न का घटाव है यार। तो देखिए पाँच में से वन चला जाएगा, यानी कि बचेगा कितने चार, तो चार और नीचे क्या है तीन, यानी कि चार बटे तीन आपका आंसर हो जाएगा। तो देखिए ना ऑप्शन कहाँ पे दिया गया है चार बटे तीन, एकदम चुटकियों में बनाइएगा ना, बिल्कुल चार बटे तीन कहाँ पे दिया गया, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया बाबू, बी आपका बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए काफ़ी ज़बरदस्त क्वेश्चन, सिक्स नंबर प्रश्न, काफ़ी ज़बरदस्त क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन कि सभी समबाहु त्रिभुज होते हैं, बिल्कुल आपको बताना है। ऑप्शन देखिए कह रहा है कि सर्वांगसम, समरूप, सर्वांगसम और समरूप दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल सभी समबाहु त्रिभुज बाबू क्या होते हैं, बिल्कुल फटाफट आप जवाब दीजिए, इसका आंसर क्या हो जाएगा कि समरूप होते हैं ना, सभी समबाहु त्रिभुज समरूप होते हैं, यानी ऑप्शन जो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, एकदम दिमाग में बैठाते जाइए बाबू, एकदम दिमाग में बैठा लो इस सारे क्वेश्चन को। एक एक क्वेश्चन, एक एक वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एक एक मिनट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप क्योंकि आपकी परीक्षा में कुछ ही क्षण बाकी हुआ है। अब आप जाने वाले हैं परीक्षा देने, लेकिन कुछ भी आपको होने वाला नहीं है। काफ़ी इजी क्वेश्चन आएगा और आप इजी तरीके से बना दीजिएगा क्योंकि आपने काफ़ी मेहनत किया है। अगला प्रश्न, किसी समबाहु त्रिभुज ए बी सी में यदि ए डी बटे ए डी लंब होता है बी सी के तो क्या होता है? अरे ये तो आपको सिद्ध करके भी बताया गया है, देखिए ध्यान से, ये आपका त्रिभुज हो गया, ठीक है, यहाँ पे ए कर लीजिए, यहाँ पे बी कर लीजिए, यहाँ पे सी कर लीजिए। कह रहा है कि इसका लंब एक डी है, है ना, यानी कि बी सी के लंब जो है जो ए डी है, है ना, तो इसमें क्या होता है, तो बिल्कुल आप सभी जानते हैं <laughs> क्या होता है बाबू, थ्री ए बी स्क्वायर बराबर फोर ए डी। ये तो जानते हैं ना कि थ्री ए बी स्क्वायर बराबर फोर ए डी होता है। यानी कि देखिए यहाँ पे आंसर जो दिया गया है वह क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी नंबर हो जाएगा कि थ्री ए बी स्क्वायर और, अ, थ्री ए बी स्क्वायर बराबर फोर ए डी होता है, ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर। इसे याद ही कर लीजिए, ये सीध भी कराया जाता है बाबू, है ना, आपके पास काफ़ी कम समय है। बिल्कुल चलिए आगे बात करते हैं अगले नंबर प्रश्न की। अगला नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, तो अगला नंबर प्रश्न देखिए काफ़ी इजी प्रश्न है कि यदि समीकरण x square plus four x plus k बराबर जीरो की मूल वास्तविक और असमान हो तो क्या होगा, यानी कि के का वैल्यू क्या होगा आपको ये बताना है। तो आप सभी जानते हैं काफ़ी इजी क्वेश्चन है, ये सब्जेक्टिव में भी आपसे पूछा जा सकता है। मूल वास्तविक और असमान कैसे होता है, कब होता है, आप सभी जानते हैं कि डी जो है वह बड़ा होनी चाहिए किससे बाबू, तो जीरो से बड़ा होनी चाहिए, ठीक है। और डी का वैल्यू आप क्या जानते हैं कि b square minus four A C, है ना। अब यहाँ पे जो होगा वो बड़ा हो जाएगा किससे, जीरो से। अब बी का वैल्यू रखिए यहाँ से, तो ए का मान आपका वन हो जाएगा, बी का मान फोर हो जाएगा और सी का मान के हो जाएगा। ये तो काफ़ी इजी है ना। तो बी का मान चार है तो चार का स्क्वायर कर दीजिए, हो जाएगा सोलह माइनस फोर, और यहाँ पे ए का वैल्यू, तो ए का वैल्यू वन है और वन से चार में गुणा करेंगे तो बात तो वही है ना, तो चार ही रहने दीजिए क्योंकि ऑब्जेक्टिव है, है ना, ज़्यादा लिखने की क्या ज़रूरत है, समय को बचाना है। अगला देखिए क्वेश्चन कह रहा है, आगे इसमें कह रहा है कि सी, तो सी का मान क्या है, के, तो रख दीजिए के और बड़ा हो जाएगा जीरो से। अब देखिए ये जो माइनस है ना, अब इसे पक्षांतरित कर दीजिए, तो पक्षांतरित कीजिए क्या हो जाएगा सोलह, और ये पक्षांतरित होगा तो क्या होगा, प्लस में चला जाएगा, यानी कि सोलह बड़ा हो जाएगा अब कैसे, फोर के से, है ना। तो अब तो यहाँ पे के का वैल्यू निकालना है ना, ध्यान से देखिए पहले, ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है, काफ़ी ज़बरदस्त क्वेश्चन है। अब क्या हो गया, सोलह जो है बड़ा हो गया फोर के से। यहीं पे आपको बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ का ध्यान रखना है, नहीं तो यहीं पे गड़बड़ होती है। अब देखिए जैसे ही यहाँ पे हम लोग के का वैल्यू निकालेंगे ना, जैसे ही हम लोग यहाँ पे के का वैल्यू निकालेंगे तो ये जो चिन्ह है ना इस तरह से घुमा हुआ है, ये चिन्हवा बदल जाएगा। अब ये चिन्ह हो जाएगा इस तरह से और सोलह बटे हो जाएगा चार। जब भी आप भाग दीजिएगा तो ये चिन्ह बदल जाता है, उल्टा हो जाता है, इसका मुंह उधर हो जाता है ना। तो आप कटाइए सोलह बटे चार यानी कि हो जाएगा चार। तो ये के, ठीक है, अब छोटा हो जाएगा किससे, चार से। यानी ऑप्शन देखिए कहाँ पे दिया गया है, तो ऑप्शन आपका देखिए बी नंबर में दिया गया है कि के छोटा होगा किससे, चार से। तो यही आपका आंसर हो जाएगा। एकदम काफ़ी ज़बरदस्त क्वेश्चन है, है ना। चलिए अगला देखिए प्रश्न, काफ़ी ज़बरदस्त प्रश्न कह रहा है और ये क्वेश्चन आपको सब्जेक्टिव भी पूछा जा सकता है। बाबू सबसे ज़बरदस्त क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, सोच समझ करके बनाइएगा, कॉपी और कलम निकालिए फटाफट से और सॉल्व कीजिए। यदि ए पी और ए क्यू केंद्र ओ वाले किसी वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएं इस प्रकार है कि कोण पी ओ क्यू बराबर एक सौ दस डिग्री हो तो कोण पी ए क्यू का वैल्यू आपको बताना है। देखिए काफ़ी इजी है, आप मैथ से डरिए मत, आपको एकदम लॉलीपॉप तरीके से समझाएंगे। देखिए सबसे पहले आप यहाँ पे जो है एक वृत्त बना लीजिए, ठीक है, है ना। यहाँ पे गोल नहीं हुआ है हमसे, आप गोला कर लीजिएगा बढ़िया से, है ना। चलिए अब कह रहा है कि ओ केंद्र वाले, तो यहाँ पे हम केंद्र मान लेते हैं ओ, अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि ए पी और ए क्यू केंद्र ओ वाले किसी वृत्त पर दो स्पर्श रेखा है, ठीक है। हम यहाँ पे दो स्पर्श रेखा इसे खींच लेते हैं, जिसमें जो है कमन क्या चीज़ है बाबू, यानी कि यहाँ पे जो है कमन वह ए है, ठीक। और एक को मान लेते हैं हम लोग यहाँ पे पी और एक को मान लेते हैं हम लोग को क्यू, ठीक है। और यहाँ से तो हम लोग मिला ही देंगे क्योंकि ये जानते हैं इस प्रकार से ये बनेगा, दो स्पर्श रेखा बनेगा तो यहाँ पे कौन केंद्र है, तो यहाँ पे हम लोग इसे मिला देंगे। चलिए अब देखिए यहाँ का जो वैल्यू हम लोग को दे दिया है कोण पी ओ क्यू, यानी कि ये टोटल का वैल्यू तो कोण पी ओ क्यू, यानी कि ये वैल्यू हम लोग को दे दिया है कितना, 110 डिग्री, ठीक है। अब देखिए इसको बनाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ का वैल्यू पूछ रहा है, कोण पी ए क्यू का वैल्यू पूछ रहा है, यहाँ का वैल्यू पूछ रहा है बाबू। देखिए सबसे पहले आपको इसे समद्विभाजक यानी कि एक रेखा आपको यहाँ पे रचना कर देनी है। जब आप रचना कीजिएगा तो ये क्या होगी, ये दो समान भागों में बढ़ जाएगा। जब दो समान भागों में बढ़ जाएगा तो ये जो 110 था तो आधा हो जाएगा ना, क्योंकि दो भागों में बढ़ गया है तो 55 हो जाएगा। अब देखिए यहाँ मान हो गया 55, और ये जब आप लंब खींचे, ये स्पर्श रेखा जब आप खींचे हैं तो यहाँ पे तो अब लंब हो गया ना। लंब कितना डिग्री का होता है बाबू, 90 डिग्री का होता है। तो 90 गो ये, आप 55 गो ये, कौ गो हुआ 145 गो। अब देखिए जब 145 हो गया तो ये तो अब त्रिभुज बन गया ना। देखिए एक बार और बढ़िया से इसको बना देते हैं, है ना, जैसे कि आपको समझ में आए, ठीक है। ये आपका बन गया, ठीक है, ओ, यहाँ पे कर लीजिए ए, यहाँ पे कर लीजिए पी। काफ़ी आसान है बाबू, बस इसे समद्विभाजक इसको कर लीजिएगा। ये 110 था तो 55 हो गया। अब यहाँ पे क्या हो गया आपका, एक 90 डिग्री हो गया। तो ये जो है अब एक तो त्रिभुज बन गई ना बाबू, इस प्रकार से त्रिभुज बन गई ना। तो आप जानते हैं ना त्रिभुज के अंतःकोणों का योगफल कितना होता है बाबू, 180 डिग्री होता है। तो 90 गो और 55 गो 145 गो, तो 180 में से 145 घटाएंगे कितना होगा, 35 होगा। तो 35 जो वैल्यू आया ना, केवल आधा वाला का आया और बताना है पूरा वाला का, तो 35 दूनी 70, यानी कि ये 35 35 कितना हो जाएगा 70। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन सी नंबर हो जाएगा। समझ में आ रहा ना, काफी इजी है, है ना। चलिए अगला प्रश्न देखिए, काफी जबरदस्त क्वेश्चन है। प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, प्रश्न देखिए अगला। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं ना तो फटाफट कीजिए जल्दी से, काफी जबरदस्त क्लास चल रही है बाबू, अंतिम मौका, आखिरी मौका, और इसी में तो आपको करना है। एकदम जगिए, उठिए, पढ़िए, जबरदस्त तरीके से नंबर लाइए, दिक्कत होने वाला नहीं है, है ना, पूरे एकदम जबरदस्त से पढ़िए। अगला प्रश्न है के के किस मान के लिए समीकरण के एक्स माइनस वाई बराबर टू और six x minus two y बराबर थ्री का अद्वितीय हल है। बाबू समझ जाओ, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में छप गया है, भले ही अंक चेंज कर दे क्यों ना, लेकिन क्वेश्चन छप ही गया है। देखिए इसको बनाने के लिए क्या कीजिएगा, ए वन बटे ए टू, यानी कि सबसे पहले ए वन का वैल्यू क्या है के, तो के बट्टे के कितना हो जाएगा बाबू सिक्स, ठीक है, क्योंकि ए वन बटे ए टू। अब यहाँ पे अद्वितीय हल के लिए क्या होता है, ए वन बटे ए टू बराबर नहीं होता है बी वन बटे बी टू, तो बराबर नहीं यानी कि यहाँ पे बी वन का वैल्यू कितना है, तो यहाँ पे माइनस का वाई है यानी कि माइनस का वन है, तो माइनस का वन बटे की यहाँ पे क्या है माइनस टू आई, तो माइनस टू आई का मतलब क्या हो गया कि यहाँ पे बी टू का वैल्यू कितना है तो माइनस का टू है। अब देखिए यहाँ से माइनस माइनस कट जाएगा तो प्लस आ गया दोनों संख्या। अब देखिए इसको करेंगे तिर्यक गुणा, तो के में दो से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा टू के, और वन में सिक्स से करेंगे हो जाएगा सिक्स के, यानी कि टू के बराबर बाबू कितना हो जाएगा तो सिक्स हो जाएगा, यानी कि के का वैल्यू कितना आ जाएगा तो सिक्स बटे टू यानी कि हो जाएगा थ्री आ गया। तो के का वैल्यू आ गया ना, काफ़ी ज़बरदस्त है ना। तो लेकिन ये जो है बराबर नहीं होगा, है ना, ये ध्यान रखना है आपको, क्या होगा बराबर नहीं होगा। तो ये आपका आंसर क्या हो जाएगा, अब देखिए कि के बराबर नहीं है थ्री कौन है जी, तो ऑप्शन आपका सी नंबर हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना, हाँ बिल्कुल। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कह रहा है कि यदि साइन थीटा बराबर तीन बट्टे चार हो तो कॉस थीटा का वैल्यू बता दीजिए, यानी कि इसका मान बता दीजिए। काफ़ी इजी है यार, ये तो एकदम लॉलीपॉप क्वेश्चन है ना। देखिए यहाँ पे साइन थीटा, तो साइन थीटा बराबर क्या होता है बाबू, लंब बटे की कर्ण होता है, बिल्कुल लंब बटे की कर्ण, यानी कि लंब और कर्ण का वैल्यू दिया गया है, तो आधार का वैल्यू ज्ञात कर लो। तो आधार का वैल्यू ज्ञात करने के लिए क्या होता है, कर्ण का स्क्वायर माइनस का लंब का स्क्वायर, तो कर्ण का स्क्वायर सोलह और तीन का स्क्वायर नौ, यानी सोलह में से नौ चला जाएगा, कितना बचेगा बाबू, तो आप सभी को पता है रूट का सेवन बचेगा। तो रूट का जब सेवन बच जाएगा यानी कि आधार आ गया, और कॉस का वैल्यू पूछ रहा है कॉस थीटा का, तो आधार बटे की लंब होता है, तो आधार हम लोग का निकल के आया सात, और लंब क्या है तो तीन दिया गया है, है ना, तो रूट से सेवन बटे थ्री हो जाएगा। तो रूट सेवन बटे थ्री कहाँ पे दिया गया है, तो रूट सेवन बटे थ्री ऑप्शन तो ए नंबर में ही दिया गया है, ऑप्शन ए नंबर बिल्कुल एकदम गजब तरीके से ऑप्शन ए आपका आ गया। एकदम क्वेश्चन एक भी आपको छोड़ना नहीं है, एकदम गर्दा मचा देनी है आपको जाकर के परीक्षा में। अगला प्रश्न देखिए, द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस पंद्रह के शून्य क्या होगा। अरे क्या बात है, कितनी ज़बरदस्त क्वेश्चन है, सबसे आसान प्रश्न है। देखिए एक्स स्क्वायर माइनस पंद्रह और शून्य यानी कि बराबर जीरो कर देंगे। अब देखिए एक्स स्क्वायर ये से पक्षांतरित कर दीजिए, हो जाएगा बराबर पंद्रह, और एक्स बराबर क्या हो जाएगा रूट का पंद्रह, बस आ गया रूट का पंद्रह। अब आप सभी जानते हैं कि रूट में कोई भी संख्या होती है तो प्लस और माइनस दोनों में संख्या होती है, तो प्लस और माइनस में दोनों संख्या हो जाएगी, तो एक माना जाएगा प्लस का रूट पंद्रह और एक आ जाएगा माइनस का रूट पंद्रह। तो देखिए ऑप्शन कहाँ भी दिया गया है, तो बिल्कुल ऑप्शन आपका बी नंबर में दिया गया है, तो माइनस रूट पंद्रह और कमा प्लस रूट पंद्रह, तो ऑप्शन हो गया बी नंबर। सबसे जबरदस्त प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रच्छेद करने वाली रेखा को कहते हैं, क्या कहते हैं? बिंदुओं को दो बिंदु, वृत्त की वृत्त है और इसकी दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को हम लोग क्या कहते हैं, आपको ये बताना है। क्या स्पर्श रेखा कहते हैं, जीवा कहते हैं, त्रिज्या कहते हैं, या फिर इनमें से कुछ भी नहीं कहते हैं, क्या कहते हैं? फटाफट जबरदस्त तरीके से बताइए। तो बिल्कुल इसे जीवा कहते हैं, क्या कहते हैं इसे? जीवा कहते हैं, यानी ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। एकदम दिमाग में बैठा लो, नहीं पता है तो। अगला देखिए सबसे शानदार प्रश्न, और बताओ तो फटाफट से कॉपी और कलम निकालो ना, बिल्कुल बताइए।
क्या होगा। क्वेश्चन कह रहा है कि बिंदुओं चार कमा तीन और एक कमा माइनस वन के बीच की दूरी क्या होगा। देखिए ये क्वेश्चन पूछेगा ना तो सेम उठा करके एकदम पूछ देगा, है ना। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़बरदस्त है। तो दूरी सूत्र से आप निकाल लीजिए। ये आपको बताया है कि बस आप एक रूट लगा देना है और इसमें का पहला वाले में से इसके का पहला वाला घटा दीजिए, यानी कि वन में से चार को घटाइए कितना हो जाएगा, माइनस का थ्री हो जाएगा। और, और माइनस का थ्री हो जाएगा तो माइनस थ्री का स्क्वायर कर दीजिए, कितना हो जाएगा बाबू, तो हो जाएगा कितना नौ, ठीक है। और प्लस अब इसमें का पहला में से इसको पहला घटा दीजिए, तो यहाँ पे देखिए माइनस का वन है, माइनस का यहाँ पे तीन घटाइए कितना हो जाएगा चार हो जाएगा ना। तो चार चार कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, अब हो जाएगा सोलह, यानी कि चार का स्क्वायर कीजिएगा ना फटाफट से तो कितना हो जाएगा बाबू, बिल्कुल तो हो जाएगा सोलह। और नौ और सोलह कितना हो जाएगा पच्चीस, और पच्चीस जब हो जाएगा तो पच्चीस को रूट से बाहर कर दीजिए, पच्चीस को रूट से बाहर करके तो पाँच आएगा ना। तो देखिए ऑप्शन कहाँ पे दिया गया पाँच, तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर कहाँ पे दिया गया पाँच दिया गया है। और यह आंसर जो होती है आपकी इकाई में आती है, तो इकाई या यूनिट कुछ भी दिया गया हो आपको टिक कर देनी है, ऑप्शन आपका बी नंबर हो जाएगा, है ना। काफ़ी कमाल की प्रश्न। अगला देखिए, अगला नंबर प्रश्न देखिए, काफी जबरदस्त प्रश्न है कि आधार की त्रिज्या अगर सात सेंटीमीटर दिया गया हो और तिर्यक ऊंचाई दस सेंटीमीटर दिया गया हो तो लंबवृत्तीय शंकु की वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बताना है आपको। तो फटाफट बताइए कि शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है। जल्दी से टाइप कीजिए और जल्दी से लाइक कर दीजिए अभी तक नहीं किया है तो, और चैनल पर पहले बार सब्सक्राइब कीजिए तो ही आपको आगे से वीडियो मिलेगी। फटाफट करेंगे, बिल्कुल आप सभी जानते हैं पाई आर एल होता है, है ना। तो पाई का वैल्यू कितना होता है बाईस बटे सात होती है। आर का वैल्यू कितना दिया गया है सात सेंटीमीटर दिया गया है। और उसके बाद से आपका तिर्यक ऊंचाई यानी कि एल की वैल्यू कितनी दी गई है दस दी गई है। तो देखिए सात से सात तो कट गया, अब यहाँ पे बाईस में दस से केवल गुणा कर देना है, तो बाईस में दस से गुणा कर दीजिए कितना हो जाएगा दो सौ बीस यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो दो सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर यहाँ पे दिया गया है, तो बिल्कुल ऑप्शन आपका जो दिया गया है आपका ऑप्शन सी नंबर में दिया गया है, यानी कि आपका ऑप्शन सी नंबर बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। काफी इजी। अगला प्रश्न देखिए, काफी जबरदस्त प्रश्न है कि दो कमा तीन कमा एक कमा पाँच कमा दो कमा छः का माध्यक क्या होगा। अब देखिए माध्यक बनाने के लिए दो रूल होता है, यानी कि दो नियम होते हैं, एक सम संख्या के लिए अलग होता है, विषम संख्या के लिए अलग होता है। तो देखिए काफी ईजी होता है, काफी आपको ट्रिक से बताने वाले हैं, काफी ईजी ट्रिक से, जिससे कि दिक्कत ना होगा, काफी चुटकियों में बना दीजिएगा। देखिए ऑब्जेक्टिव है तो आप फटाफट बना दीजिएगा इसे। देखिए सबसे पहले इसे क्या करते हैं हम लोग, पहला एक नियम ये होता है कि पहले इसे आप आरोही या आरोही क्रम में लिख लीजिए, यानी कि बढ़ते या घटते क्रम में लिख लीजिए। तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे छोटा वाला संख्या से स्टार्ट करेंगे, अंतिम वाले मतलब कि बड़े वाले संख्या की ओर बढ़ते जाएंगे। यानी कि सबसे छोटा संख्या क्या है एक, उसके बाद से क्या है दो, तो दो जो है दो बार है, ठीक है लिख लिए इसे। उसके बाद से तीन है, उसके बाद से पाँच है, उसके बाद से छः है, ठीक है, ये हो गई संख्या। अब इसको हम काउंट करेंगे कितनी संख्या, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि छः गो संख्या। छः क्या है जी बाबू, सम संख्या है। तो जब भी सम संख्या कहेगा ना तो देखिए एक मेरा ट्रिक अपनाना है, कौ गो संख्या है छः, तो छः का आधा कर दीजिएगा, यानी कि जितना भी संख्या होगा उसका आधा कर दीजिएगा। तो आधा कीजिए कितना हो गया तीन, तीन हो गया ना, तीन हो गया। तो तीसरा वाला पद देखिए कहाँ है, एक दो तीन, तीसरा वाला पद क्या है दो, तो दो लिख लीजिए, ठीक है। उसके बाद से एक और वाला पद लिख लीजिए, यानी कि इसके बाद वाला पद लिख लीजिए तीन, ठीक है, और इन दोनों को जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा बाबू, तो दो आ तीन कितना हो जाएगा पाँच, ठीक है। अब पाँच, अब उसको क्या करना है, दो से भाग दे देना है, बस आपका आ गया आंसर टू पॉइंट फाइव। कुछ भी नहीं करना, काफ़ी ईजी है। पहले आप इसे घटते या बढ़ते क्रम में लिख लीजिए, जितना भी अंक उसमें रहेगा उसको आधा कर दीजिए, है ना। आधा जब कीजिएगा तो जितने आएगा ना आपको, जैसे कि छः का आधा किए तीन, तो तीसरा वाला स्थान का अंक ले लीजिए, तो कितना है तीसरा वाला अंक का स्थान दो, और उसके बाद वाले एक और को लिख लीजिए, हो गया तीन, है ना। तो इसको जोड़ दीजिए, जोड़ दीजिए कितना हो जाएगा पाँच। अब पाँच में दो से बस भाग दे दीजिए, आगे आंसर। कोई भी हो एकदम चुटकियों में बना सकते हैं, काफ़ी ईजी है, है ना। तो टू पॉइंट फाइव कहाँ पे दिया गया, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। अगला देखिए, अगला प्रश्न तो आपसे ये तो फॉर्मूला ही पूछ दिया, और ये ध्यान रखिएगा इस साल सबसे ज़्यादा आपको परीक्षा में फॉर्मूला ही पूछा जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि पढ़ाई आपकी हुई नहीं है, और नहीं हुई है तो फार्मूला हो और इतनी शानदार शानदार क्वेश्चन जो आपको बता रहे हैं, ये सारी क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, खुद बिहार बोर्ड के द्वारा बताया गया है। क्या फार्मूला को और पिछले वर्षों का मॉडल पेपर, पिछले वर्षों का क्वेश्चन बैंक आप सबसे ज़्यादा पढ़ें। तो देखिए प्रश्न क्या रहा है कि आर त्रिज्या वाले अर्धगोले का आयतन क्या होगा। आर त्रिज्या वाले अर्धगोले का आयतन, तो फटाफट बताइए कि अर्धगोले का आयतन क्या होता है। देखते हैं आप कितने पानी में हैं, फटाफट बताइए। बिल्कुल, तो टू बट्टे थ्री पाई आर क्यू होता है ना जी, टू बट्टे थ्री पाई आर क्यू, अर्धगोले का बाबू, गोले का नहीं, अर्धगोले का। बिल्कुल ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे, सी नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है। कौन जो है वह किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती, आपको ये बताना है। तो बिल्कुल फटाफट बताइए इसका आंसर क्या होगा। बिल्कुल, तो किसी भी प्रायिकता जो कोई मतलब कोई भी प्रायिकता जो होती है वो माइनस में नहीं आती है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा। और कई बार आपको बताएं, प्रायिकता देखिए कभी माइनस में नहीं आ सकती है, तो माइनस वाला जहाँ पे भी ऑप्शन दिया गया होगा वही आप, वही आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। बिल्कुल एकदम ज़बरदस्त तरीके से याद कीजिए, बढ़िया से पढ़िए, कोई दिक्कत होता है नीचे कमेंट बॉक्स तो आपके लिए बना हुआ है ना, तो लाइक क्यों नहीं करते हैं, फटाफट कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी कीजिए, समय काफ़ी कम है। अगला क्वेश्चन, बिंदु चार कमा माइनस सात किस पाद में स्थित है। चार कमा माइनस का सात जो है वो किस पाद में स्थित है। बिल्कुल आपको पता है यहाँ पे संख्या से मतलब नहीं होता है, यहाँ मतलब होता है कि संख्या जो है वह माइनस में है या फिर प्लस में है। अगर दोनों संख्याएं प्लस में होती है, फिर से आपको एक बार और बताते हैं, तो वह प्रथम पाद में होगी। अगर पहली संख्या माइनस में हो, दूसरी संख्या प्लस में है, वो तो द्वितीय पाद में होगी। दोनों संख्याएं अगर माइनस में होती है तो तृतीय पाद, और पहला जो होती है प्लस में और दूसरा होती है माइनस में तो चतुर्थ पाद में होती है। तो यहाँ देखिए क्या है, पहला चार प्लस में है, दूसरा माइनस का साथ दिया गया यानी कि यह माइनस में है, तो क्या हो जाएगा प्लस कामा माइनस, यानी कि प्लस कामा माइनस का है आपका डी नंबर है, तो ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर। बिल्कुल ईजी है ना, काफ़ी ज़बरदस्त। अगला देखिए, अगला प्रश्न क्या है, काफी शानदार तरीके से इसे ट्रिक के माध्यम से आपको बताए हैं, बताएंगे और बताएं भी हैं। कह रहे हैं कि समानांतर श्रेणी दस कमा सात कमा चार डॉट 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 का बीसवां पद आपको बताना है, यानी कि बीसवां पद क्या होगा। तो देखिए कुछ नहीं करना, आपको लिखना है ए, लिखना है प्लस, सब में जो भी पद पूछे उसके बाद से क्या करना है, जितना पद पूछेगा ना उसमें से एक घटा दीजिएगा, कितना हो जाएगा बाबू उन्नीस, और उसमें डी से गुणा कर दीजिएगा, हो तो गया, हो नहीं गया, इसमें आपको सॉल्व करना है। अब यहाँ पे ए, ए का वैल्यू कितना है दस, तो लिख दीजिए दस, अब प्लस का प्लस उन्नीस तो उन्नीस इंटू डी, डी का वैल्यू क्या होता है बाबू, तो दूसरे पद में से पहला पद को घटा दीजिए, तो दूसरा पद है सात, सात में से घटा दीजिए दस को, यानी हो जाएगा माइनस का तीन, तो माइनस का तीन यहाँ पे हो गया। अब देखिए उन्नीस में तीन से गुणा कीजिएगा तो हो जाएगा जी, उन्नीस में तीन से गुणा किया हो जाएगा संतावन, और यहाँ पे प्लस जोड़ दीजिए तो संतावन गो और प्लस दस गो कितना हो जाएगा, यहाँ पे माइनस का संतावन है बाबू, ये ध्यान रखिएगा, तो हो जाएगा माइनस का सैंतालीस हो जाएगा। तो माइनस का सैंतालीस कहाँ पे दिया गया बाबू, तो ऑप्शन आपका डी नंबर में। और सबसे ज़्यादा बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, यही क्वेश्चन यही मान आपकी परीक्षा में रह जाता है सबसे ज़्यादा बार, तो इसे ज़रूर याद कीजिएगा। सैंतालीस ऑप्शन रहेगा माइनस में, तो उसको आपको टिक कर देनी है। अगला देखिए सबसे बढ़िया प्रश्न है, कह रहा है कि दो समरूप त्रिभुजों के माध्यिकाओं के अनुपात अगर चार अनुपात नौ होती है तो इनकी त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। काफी इजी है, एकदम लॉलीपॉप तरीके से, इसको कुछ भी नहीं करना है, बस इन दोनों को स्क्वायर कर दीजिए, अनुपात हो जाएगा। काफी आसान है, पता है ना, कुछ भी नहीं करिए। चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा, तो देखिए चार का स्क्वायर कर दीजिए हो जाएगा सोलह, और अनुपात नौ का स्क्वायर हो जाएगा इक्यासी, यानी कि सोलह अनुपात इक्यासी आपका जो हो जाएगा आंसर आ जाएगा। तो सोलह अनुपात इक्यासी कहाँ दिया गया, ऑप्शन नंबर डी में दिया गया, बिल्कुल ऑप्शन आपका डी नंबर इसका सही हो जाएगा। कुछ भी नहीं करना है, अगर दो समरूप त्रिभुजों के मध्यिकाओं का अनुपात अगर दिया गया हो तो उन दोनों को आप स्क्वायर कर दीजिए, चार का स्क्वायर सोलह, नौ का स्क्वायर इक्यासी, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए बहुत ही बढ़िया प्रश्न, कह रहा है कि यदि A X square plus B X plus C बराबर जीरो के मूल समान हो तो सी का वैल्यू क्या होगा। अब देखिए ये क्वेश्चन आपको सोच समझ करके बनाने वाला है कि यहाँ पे सी का वैल्यू क्या होगा। सबसे पहले आप हमें ये बताइए कि मूल समान कब होता है। मूल समान कब होता है, जब डी बराबर जीरो होता है। बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, काफ़ी ज़बरदस्त है ये क्वेश्चन, आपकी परीक्षा में हंड्रेड परसेंट आ सकता है, काफ़ी ज़बरदस्त है। अब डी बराबर हो गया जीरो। अब देखिए डी का वैल्यू आप क्या जानते हैं बाबू कि बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, अब बराबर जीरो हो गया, क्योंकि डी का केवल वैल्यू यहाँ पे हमने लिखा, ध्यान से समझिएगा। अब देखिए अब यहाँ पे बी स्क्वायर, अब इसका हम लोग पक्षांतरित करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे फोर ए सी हो जाएगा ना, यही होगा ना, इसे हम पक्षांतरित कर देंगे तो यही होगा ना। अब यहाँ पे पूछा कि सी का वैल्यू, तो सी का वैल्यू यानी कि सी बराबर क्या होगा, बी स्क्वायर बट्टे की, ये तो अब पूरे नीचे चला जाएगा ना, फोर ए, तो आपका आंसर आ गया बी स्क्वायर बट्टे की फोर ए। तो बी स्क्वायर बट्टे की फोर ए कहाँ पे दिया गया है, ऑप्शन आपका बी नंबर में दिया गया है। ध्यान से समझिए एक बार और, यहाँ पे डी बराबर जीरो होगा कब, जब मूल समान होगा। तो डी का वैल्यू जानते हैं B square minus four A C बराबर जीरो, तो बी बराबर हम लोग क्या करेंगे, पक्षांतरित कर देंगे तो हो जाएगा फोर ए सी। और यहाँ पे सी का वैल्यू बताना है, है ना, तो सी का जब वैल्यू बताना है तो जो गुना में रहता है ना वो भाग में चला जाता है ना, तो बिल्कुल यहाँ पे वही फोर ए नीचे चला गया है, है ना, और ये ऊपर चला गया है, तो बी स्क्वायर बट्टा फोर ए हो गया है, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा। जो भी मेथड आपको बता रहा है मेथड को छोड़िएगा नहीं, काफ़ी ज़बरदस्त, एकदम शानदार तरीके से पढ़िए, गजब तरीके से पढ़िए। अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है। अगला नंबर प्रश्न देखिए, काफ़ी ज़बरदस्त प्रश्न है कि वृत्त के उस त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी त्रिज्या 14 सेंटीमीटर हो और त्रिज्याखंड का जो है कोण हो वह 90 डिग्री हो। आइए पहले ऑप्शन देख लेते हैं। देखिए तो ऑप्शन कह रहा है कि सेवन पाई या फिर उनचास पाई या फिर चौदह पाई या फिर एक सौ छियानवे पाई। तो देखिए काफ़ी इजी है, फटाफट आप हमें ये बताइए कि वृत्त के त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होता है। तो आप कहिएगा कि सर वृत्त के त्रिज्याखंड का जो क्षेत्रफल होता है आपने ही बताया है कि थीटा बटे तीन सौ साठ इंटू पाई आर स्क्वायर होता है। बिल्कुल, तो आप फटाफट मान रख दीजिए, थीटा के बदले आपको नब्बे रखना है, तो हो जाएगा नब्बे बटे तीन सौ साठ, ध्यान से रखिएगा, इंटू पाई का देखिए, देखिए पाई जो है पाई में ही आंसर दिया है तो पाई का पाई ही रखेंगे, यही चीज़ आपको ध्यान में देनी है, पाई में आंसर ही दिया है। अब इंटू are, तो आर स्क्वायर दिया है तो यानी कि चौदह गुणे चौदह, ठीक है। अब देखिए इसको आप कटाइए, देखिए जीरो से जीरो कट गया, आप पे हो गया नौ चौके छत्तीस, और यहाँ पे देखिए हो जाएगा दो, है ना, ये होगा ना, और यहाँ हो जाएगा सात, ठीक है। अब ये दो से कटा दीजिए, यहाँ हो जाएगा कितना सात, ठीक है। तो सात सात कितना हो जाएगा बाबू, उनचास हो जाएगा। तो सात सात उनचास और यहाँ हो गया पाई, तो उनचास पाई जो होगा आपका आंसर हो जाएगा। फटाफट से देखिए उनचास पाई कहाँ पे दिया गया है, तो उनचास पाई ऑप्शन दे दिया गया है आपका, ऑप्शन जो है आपको बी नंबर दिया गया है, तो आपका आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी नंबर इसका बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। समझ में आ रहा है कैसा आया, बिल्कुल काफी इजी है। अगला नंबर प्रश्न देखिए, काफी गजब का प्रश्न है कि साइन टू ए बराबर टू साइन ए तब सत्य होता है जबकि ए बराबर क्या होता है। और काफी शानदार क्वेश्चन है। और आपकी ये जो क्वेश्चन है ना, आपकी एनसीईआरटी बुक के एक्सरसाइज आठ दशमलव दो के क्वेश्चन नंबर टू के थ्री नंबर यह क्वेश्चन है। काफ़ी ज़बरदस्त क्वेश्चन है, कैसे बनता है क्या होता है इसका उत्तर आपका आपको तो पता है ना, जीरो डिग्री होता है। कैसे होता है ये समझा देते हैं। देखिए यहाँ पे इसके कहने का मतलब ये है कि साइन टू ए जो दिया गया है ना वह कब बराबर होगा, ए का वैल्यू क्या रखेंगे ताकि टू साइन ए हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे जीरो रखेंगे और देखिए आपको किताब में ना जीरो डिग्री ऑप्शन पहले देगा, यानी कि ए नंबर ऑप्शन पे होगा, ये बदल दिया है। कुछ नहीं करना है, देखिए ध्यान से, यहाँ पे साइन टू ए के बदले हम लोग जीरो रखेंगे, देखिए जीरो रखेंगे और तब जब जब हम लोग जीरो रखेंगे तो टू में जीरो से करेंगे तो हो जाएगा जीरो, यानी कि हो जाएगा साइन का जीरो। तो साइन जीरो डिग्री का वैल्यू कितना होता है, जीरो होता है। चलिए ये तो जीरो आ गया। अब देखिए अब जब हम सॉल्व किए तो इसको जीरो आया ना, जीरो वैल्यू रखे तो ए के बदले इसमें, यानी कि इसे एल एच एस मान लीजिए, एल एच एस, तो एल एच एस में हम लोग का जीरो वैल्यू आया है कब, जीरो रखे हैं तब। तो आर एच एस में भी तो हम लोग को जीरो आना चाहिए ना, तो आइए आर एच एस में हम लोग रखते हैं। तो देखिए टू साइन यहाँ पे कितना जी, अब ए के बदले यहाँ पे क्या रखेंगे, जीरो रखेंगे। तो देखिए साइन जीरो यानी कि टू साइन जीरो, तो साइन जीरो की वैल्यू कितना होता है जीरो, तो दो में जीरो से गुणा करेंगे क्या होता है जो जीरो हो जाएगा, तो आ तो गया एल एच एस बराबर आर एच एस हो गया, यानी कि जीरो ही आपका क्या होगा आंसर होगा।
समझ में आया कैसे हो रहा है? डी नंबर आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न क्या, अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, और यह प्रश्न जो है आपको पांच नंबर में पूछा जाएगा बाबू, काफी जबरदस्त प्रश्न है। देखिए कह रहा है कि यदि किसी त्रिभुज एबीसी में यदि डीई भुजाएं एबी तथा एसी को इस प्रकार प्रतिच्छेद करती है कि एडी बटा डीबी बराबर एई बटा ईसी हो, तब क्या होता है बाबू? तो फटाफट बताइए। देखिए ये क्या है, आप थेल्स पढ़े हैं ना, हाँ, तो थेल्स का विलोम और थेल्स का परिमेय ये दोनों पढ़ लीजिएगा बढ़िया से, ये वही है, है ना। यहाँ पे डी ई जो है कह रहा है कि ए, ए डी बटे डी बी है, है ना, और ए ई बटे ई सी है, है ना। तो ये क्या होती है बाबू? आप सभी जानते हैं कि बी सी समानांतर होती है डी ई की, तो बी सी समानांतर डी ई कहाँ पे दिया गया है? ऑप्शन आपका बी नंबर में दिया गया है। आपको एक बार और बताना चाहेंगे, थेल्स का विलोम, थेल्स का परिमेय, पाइथागोरस का प्रमेय और पाइथागोरस और, और ये पाइथागोरस का विलोम, ये आपको याद होना ही चाहिए किसी भी हाल में। काफ़ी ज़बरदस्त क्वेश्चन होती है। अगला प्रश्न देखिए, द्विघात बहुपद three x square minus three x plus one की मूलों का योगफल क्या होगा? यहाँ पे योगफल बताना है, यानी कि अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू बताना है। तो अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू आप सभी जानते हैं क्या होता है, काफ़ी ज़बरदस्त क्वेश्चन है। बताइए, माइनस बी बटे तो minus b, minus b, b का वैल्यू कितना है? पहले ही माइनस है, तो माइनस माइनस अब तो प्लस हो जाएगा, यानी कि तीन अब बटे क्या होता है ए, ए का वैल्यू क्या है तीन, तो तीन बटे तीन कितना हो जाएगा एक। आपका आंसर क्या दिया गया एक, बिल्कुल ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर। अगला देखिए, अगला प्रश्न बहुत ही शानदार प्रश्न है, ये तो एकदम गजब का प्रश्न है कि साइन स्क्वायर उनतीस डिग्री प्लस साइन स्क्वायर इकसठ डिग्री का वैल्यू क्या होता है। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले क्या किया जाता है, किसी एक मान को चेंज किया जाता है। तो चेंज कीजिए, साइन उनतीस डिग्री को चेंज कर लीजिए नाइनटीन माइनस का इकसठ डिग्री और प्लस यहाँ पे साइन इकसठ डिग्री को साइन इकसठ डिग्री रहने दीजिए। आप सभी जानते हैं कि यहाँ पे स्क्वायर है जी, तो स्क्वायर कर दीजिए। चलिए, तो sine square ninety minus theta किसके बराबर हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा के। तो कॉस स्क्वायर थीटा और साइन स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है, वन के बराबर होता है ना, तो वन इसका आंसर हो जाएगा। बस ज़्यादा कुछ सोचिए मत, आंसर पे ए पे टिक लगा दीजिए बिल्कुल। चलिए आगे बात करते हैं अगले नंबर प्रश्न की। अगला देखिए काफ़ी ज़बरदस्त प्रश्न है, कुछ भी यहाँ पे करने की जरूरत नहीं है, काफ़ी ईजी है कि बिंदु माइनस सात कमा चार और माइनस तीन कमा दो को मिलाने वाली रेखा के मध्य बिंदु का नियामक क्या होगा। नियामक ज्ञात करने के लिए क्या करना होता है बाबू, कुछ भी नहीं करना होता, बस इसमें का पहला इसमें का पहला जोड़ करके दो से भाग दे दो, फिर इसमें का पहला मतलब इसमें का बाद वाला इसमें का बाद वाला जोड़ करके दो से भाग दे दो, दो से भाग दे देना है। समझिए कैसे, देखिए इसमें का पहला क्या है माइनस का सात, तो जोड़ यहाँ पे लिख दीजिए माइनस का सात, तो चलिए यहाँ पे लिख देते हैं हम लोग माइनस का सात, और फिर इसमें क्या है माइनस का तीन, तो यहाँ पे कर लीजिए माइनस का तीन। अब देखिए यहाँ पे दो से भाग देना है, तो माइनस का सात और माइनस का तीन कितना होगा माइनस का दस, अब बट्टे की दो, तो कितना हो जाएगा माइनस का पाँच, एक आ गया माइनस का पाँच। और फिर इसको जोड़िए चार और दो कितना होता है छः, छः बट्टे कितना हो जाएगा दो, यानी कि हो जाएगा तीन, तो माइनस पाँच कमा तीन, तो माइनस पाँच कमा तीन कहाँ पे दिया गया है, तो ऑप्शन आपका दिया गया है बी नंबर।
माइनस पाँच कमा तीन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? चलिए अगला नंबर प्रश्न देखिए, काफी जबरदस्त प्रश्न है कि यदि त्रिभुज एबीसी समरूप त्रिभुज डीईएफ हो तो कोण ए बराबर अगर संतावन डिग्री दिया गया हो और कोण ई बराबर तिरसठ डिग्री हो तो कोण सी का वैल्यू आपको क्या होगा। देखिए काफी इजी क्वेश्चन है और ये आपको सब्जेक्टिव में भी पूछ दिया जाएगा। तो देखिए पूरी डिटेल्स के साथ आप समझ लीजिए, क्योंकि सब्जेक्टिव में पूछेगा तो आपको आपको इसको बना देना है काफ़ी बढ़िया से, है ना। तो देखिए ऑब्जेक्टिव के साथ साथ आपकी सब्जेक्टिव भी तैयारी आपको गजब तरीके से हो जा रही है, जैसे कि दिक्कत ना हो, है ना। देखिए ये आप देखिए कह रहा है कि त्रिभुज ये दोनों जो है आपका समरूप है। कह रहा है कि कोण ए बराबर संतावन है, यानी कि ये संतावन डिग्री दिया गया है, और कह रहा है कोण ई यानी कि ई ये वाला वैल्यू जो दिया गया है वो तिरसठ डिग्री दिया गया है, और कोण सी पूछ रहा है यानी कि ए वाला पूछ रहा है। तो देखिए जब ये दोनों समरूप है तो कोण ई का जो वैल्यू है कोण बी का हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? बिल्कुल। तो ये संतावन और तिरसठ यानी कि दो को पता हो गया ना, ये तिरसठ हो जाएगा। अब दोनों समरूप है तो आप जानते हैं कि अब त्रिभुज के अंतःकोणों का योगफल कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो संतावन को और तिरसठ को जोड़ लीजिए, तो फटाफट से आप यहाँ पे संतावन और प्लस तिरसठ जोड़ करके एक सौ अस्सी में से भाग दे दीजिए, तो संतावन तिरसठ जोड़िएगा तो कितना होगा, एक सौ बीस हो जाएगा, और एक सौ अस्सी में से घटा दीजिए तो कितना हो जाएगा, साठ आ जाएगा। तो साठ आपका कहाँ पे दिया गया बाबू, ऑप्शन नंबर सी में दिएगा, ऑप्शन सी आपका हो जाएगा आंसर। अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है। अगला प्रश्न है कि one plus tan A plus sec A into one plus cot A minus का कोसेक ए बराबर क्या होता है। ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है, फटाफट बताइए इसका आंसर जो होगा वह क्या होगा। बिल्कुल, तो इसका जो आंसर हो जाएगा फटाफट बताइए। बिल्कुल इसका तीस नंबर आंसर एकदम सॉल्व करके आपको पता है, तो फटाफट से क्या कीजिए आप इसे सॉल्व करके बताइए कि one plus tan A plus sec A into one plus cot A minus का कोसेक ए जो होता हुआ क्या होता है। इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा तो दो आएगा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका बी नंबर हो जाएगा। समझ में आ रहा? फटाफट इतना तो आप कष्ट कीजिए, थोड़ी सी इसे बस सॉल्व सॉल्व कर लेना इसको। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। अगला प्रश्न काफी जबरदस्त प्रश्न है कि किसी बिंदु की वाई अक्ष से दूरी उस बिंदु के क्या कहलाती है। सबसे बढ़िया प्रश्न, सबसे शानदार प्रश्न है कि उस बिंदु की जो दूरी कहलाती है वह क्या कहलाती है बाबू, तो एक्स निर्देशांक कहलाती है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका बी नंबर हो जाएगा। क्या कहलाती है, किसी बिंदु वाई अक्ष से दूरी उस बिंदु के क्या कहलाती है, एक्स निर्देशांक कहलाती है। अगला प्रश्न देखिए काफी जबरदस्त प्रश्न है, एकदम समझिए, प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछा ही गया है। देखिए प्रश्न कह रहा है कि बिंदु माइनस चार कमा माइनस का चार और एक कमा माइनस का दो को मिलाने वाली रेखा को वाई अक्ष जिस अनुपात में बांटती है वह अनुपात जो होगी वह क्या होगी, बताना है आपको। तो ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को बनाइएगा तो काफ़ी ये लंबा में जाएगा, लेकिन काफ़ी एक इजी ट्रिक आपके लिए लेकर के आए हैं, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे अगर y अक्ष से पूछेगा ना, y अक्ष से, तो आपको एक ध्यान रखने क्या करना है, एक्स वन बटे एक्स टू कर देना है। क्या कर देना है, एक्स वन बटे एक्स टू कर देना है। और यहाँ पे माइनस प्लस को आपको ध्यान में रखने, नहीं रखना है, क्योंकि ये ट्रिक है और ट्रिक में आपको ये नहीं कि हाँ क्यों नहीं रखना है, अब क्यों नहीं का सवाल नहीं, क्योंकि आपको अगर इतना आसानी से बता रहे हैं ये ट्रिक है, जैसे कि आप जल्दी से बना दें, वैसे इसे सॉल्व कीजिए काफ़ी ज़्यादा समय लग जाएगा। तो यानी कि एक्स वन बटे एक्स टू आपको, आपको कर देना है, बस आपका आंसर हो जाएगा। यानी कि देखिए एक्स वन का वैल्यू कितना है, चार है, यहाँ पे माइनस तो से मत जाइएगा, चार अब बटे एक्स टू, टू के बदले कितना है, वन है, तो यहाँ पे क्या, क्या कर लीजिए, यहाँ पे कर लीजिए वन, तो यहाँ पे चार अनुपात वन आ गया आंसर। बस चार अनुपात ये, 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 ये कर लीजिए, चार अनुपात वन, आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका बी नंबर हो जाएगा। ये एक्स वन वाई वन होता है, एक्स टू वाई टू होता है, तो एक्स वन बटा एक्स टू कर लीजिए, यानी कि चार बटा वन हो जाएगा। और ये माइनस प्लस का ध्यान नहीं रखनी है यहाँ पे, बस आपकी ट्रिक है, आप ये जो है हम आपको, हम अपने मन से आप बना करके लेके आए हैं, जिससे कि आप जल्दी से बता दें परीक्षा में, है ना, समय बची। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि टेन ए का व्युत्क्रम क्या होता है बाबू, टेन ए का व्युत्क्रम क्या होता है, सबसे बढ़िया प्रश्न, बिल्कुल। तो टेन ए, तो टेन ए का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, कॉट ए, ये तो आप जानते हैं ना, ये तो आपका काफी इजी है ना, कॉट ए हो जाएगा टेन ए का व्युत्क्रम, बिल्कुल ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सी नंबर, बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है, सी नंबर हो जाएगा। व्युत्क्रम यानी कि उसको पलट दीजिएगा तो, तो टेन किसमें चला जाता है, बिल्कुल। अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, हाँ अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन केंद्रीय केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है। केंद्रीय प्रवृत्ति की जो माप है वह नहीं है, आपको ये बताना, माध्य या बहुलक या माध्यिका या फिर परिसर। काफी जबरदस्त क्वेश्चन है, ये बिहार बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है, काफी जबरदस्त। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, परिसर होता है। क्या होता है बाबू, परिसर होता है, एकदम आपको दिमाग में बैठा करके रखनी है। चलिए अगला अगला देखिए प्रश्न काफी आसान क्वेश्चन है कि आधार की त्रिज्या आठ सेंटीमीटर है और ऊंचाई इसकी दो सेंटीमीटर है, तो बेलन की बेलन की को पिघला करके छः सेंटीमीटर वाले ऊंचाई का शंकु बनाया गया है, तो शंकु की आधार की त्रिज्या बताइए। अरे तो कितनी आसान है, काफी जबरदस्त क्वेश्चन है, बस कुछ नहीं करना, फटाफट आप इसे सॉल्व करके हमें बताइएगा। इतना तो कष्ट कीजिए, सारे हिंट्स आपको दे देते हैं, कुछ नहीं करना। देखिए यहाँ पे त्रिज्या दे दी गई है और ऊंचाई दे दी गई है और बेलन है, बेलन को पिघला करके यानी कि बेलन का जो आयतन होगा ना, शंकु बनाया गया तो शंकु का आयतन होगा, तो बेलन का आयतन बराबर शंकु का आयतन कर लीजिए, सॉल्व कीजिए फटाफट से, इसका आंसर वैसे कितना आ जाएगा, एट आएगा, है ना। आप मिला लीजिएगा, एट इसका आंसर आ जाएगा, सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए इतना तो कष्ट कीजिए, काफ़ी कम समय है और कष्ट कीजिएगा तभी तो आपको एकदम मीठा फल मिलेगा, बिल्कुल। अगला प्रश्न देखिए, कह रहा है कि बारह कोसेक स्क्वायर ए माइनस का बारह कॉट स्क्वायर ए का वैल्यू क्या होगा। तो देखिए काफ़ी आसान है, यहाँ पे बारह कॉमन ले लीजिए, तो कोसेक स्क्वायर ए माइनस का कॉट स्क्वायर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। जब यहाँ पे आपने कॉमन ले लिया, बारह यहाँ पे आपने कॉमन ले लिया, तो ये किसके इक्वल की बराबर हो जाएगी। जब इसे बारह कॉमन लेते हैं तो कोसेक स्क्वायर ए और माइनस कॉट स्क्वायर जो ए होता है वह किसके बराबर होता है, आपको ये सारी चीज़ें आपको पता है, बिल्कुल। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा आपका डी नंबर हो जाएगा, क्योंकि वन होता है, है ना। तो बारह में वन से गुणा कीजिएगा कितना हो जाएगा बाबू, बारह हो जाएगा, तो बिल्कुल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी नंबर इसका बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले नंबर प्रश्न की। देखिए यहाँ पे काफी इजी है, जब आप बारह कमल लीजिएगा ना तो कोसेक कोसेक स्क्वायर ए और माइनस का कॉट स्क्वायर ए बचेगा, तो कोसेक स्क्वायर ए या कॉट स्क्वायर ए बराबर वन होता है, तो वन में गुणा कर देंगे बारह से तो क्या हो जाएगा, बारह आपका आंसर आ जाएगा, बिल्कुल आपका आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए क्या प्रश्न कह रहा है कि एक निश्चित घटना की प्रायिकता होती है, तो ये तो सबसे आसान क्वेश्चन है ना, एक निश्चित घटना की प्रायिकता क्या होती है, एक होती है, बिल्कुल अपने आपको कब कई बार हमने आपको बताया है, बिल्कुल ऑप्शन क्या हो जाएगा, ई नंबर हो जाएगा।
चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। अगला प्रश्न है कि यदि एक मीनार के पास से 200 मीटर दूर स्थित बिंदु पर मीनार का उन्नयन कोण कितना है, 60 डिग्री हो, तो मीनार की ऊंचाई आपको बतानी है। मीनार की आपको क्या बताना है, ऊंचाई बताना है। तो मान लीजिए ए बी आपकी मीनार है और यहाँ पे जो है वह ये जो है वह कहाँ पे बनेगा आपका 60 डिग्री कहाँ पे बनेगा, बिल्कुल यहाँ नीचे आपको जो है 60 डिग्री बन जाएगा, है ना। कह रहा है कि इसकी आपको मीनार की ऊंचाई बताइए और 200 मीटर दूरी पर, यानी कि 200 मीटर यहाँ पे दे दी गया है। तो इसे लंब बटे आधार से निकाल लीजिए ना, यानी कि टेन से, तो टेन थीटा पर से बराबर से निकाल लीजिए, तो टेन थीटा यानी कि टेन ए बराबर क्या हो जाएगा, ए बी बटे की ए बी बटे की बी सी, ठीक है। और देखिए सबसे ज़्यादा बार क्वेश्चन पूछा जाता है, और टेन ए, ए का वैल्यू कितना हो जाएगा यहाँ पे 60 डिग्री हो जाएगा, तो 60 डिग्री टेन साठ का मान कितना होता है, तो रूट का थ्री होता है, तो रूट का थ्री बराबर क्या हो जाएगा, ए बी बटे की बी सी, बी सी का वैल्यू कितना है 200 है, तो 200 रूट कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा, और ए बी, तो यहाँ पे ए बी में वन से गुणा किया जाएगा, ए बी बराबर कितना हो जाएगा दो सौ रूट थ्री, ए बी बराबर दो सौ रूट का थ्री, तो यही आपका आंसर अब हो जाएगा। तो देखिए कहाँ पे दिया गया है, ये ऑप्शन आपका बी नंबर में दिया गया है कि 200 और रूट का थ्री, ऑप्शन क्या दिया गया है, ऑप्शन बी नंबर। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि एक बिंदु P से O केंद्र वाले किसी वृत्त पर P A comma P B स्पर्श रेखाएं परस्पर 80 डिग्री के कोण पर झुकी हुई है, तो कोण पी ओ ए का वैल्यू आपको बताना है। अब देखिए ये काफ़ी ज़बरदस्त क्वेश्चन है, ये आपका हो गया एक वृत्त, ये देखिए यहाँ पे मान लीजिए आप P, यहाँ पे मान लीजिए A, यहाँ पे मान लीजिए B और ये केंद्र हो गया आपका O। अब कह रहा है कि ये जो है 80 डिग्री पे परस्पर क्या हुई है, यहाँ पे झुकी हुई है, तो 80 डिग्री हो जाएगा यहाँ पे, बिल्कुल। अब कह रहा है कि कोण पी ओ ए, यहाँ पे पी ओ और ए, यानी कि ये आपका एक समद्विभाजक करेगा रेखा, और यहाँ पे पी ओ ए यानी कि जो है इसकी वैल्यू आपकी पूछ रही है, पी ओ ए की वैल्यू, यहाँ इसकी वैल्यू। तो देखिए इसको जब समद्विभाजक किए तो आपको अभी इसके बारे में हमने बताया था, तो ये आधा हो गया, यानी कि चार, ये अस्सी का आधा कितना हो जाएगा चालीस, तो चालीस यहाँ पे हो गया, और ये आपका लंब है ही, तो चालीस को और नब्बे को कितना होगा एक सौ तीस का, तो एक सौ तीस हो गया, तो ये तो अब आपकी अब त्रिभुज बन गई ना, त्रिभुज बन गई ना, तो 130 में से आप 180 को घटा दी, एक सौ अस्सी में से आप 130 को घटा दीजिए तो ये कितना हो जाएगा पचास हो जाएगा, तो पचास आपका क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि बस उतना ही पूछ रहा था ना, तो पचास आपका क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन क्या हो जाएगा डी नंबर। अगला देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है, काफ़ी ज़बरदस्त प्रश्न है कि टेन नौ डिग्री इंटू टेन इक्यासी डिग्री इंटू टेन साठ डिग्री का वैल्यू आपको बताना है। तो इसका वैल्यू आपको फटाफट बताइए कि टेन जो है नौ डिग्री और टेन इक्यासी डिग्री इंटू टेन साठ डिग्री का वैल्यू क्या होगा। अब देखिए इसको बनाने के लिए काफ़ी इजी तरीका है और इसमें आप परेशान मत होइएगा। देखिए कैसे बनेगा। सबसे पहले ये दो दिया गया ना, इसमें से एक मान को चेंज कर लीजिए। तो टेन जो है वो नौ डिग्री है, तो इसे लिख सकते हैं आप टेन इक्यासी डिग्री इंटू टेन इक्यासी डिग्री, ठीक है। अब देखिए इंटू टेन एक और है इसमें साठ डिग्री, तो टेन नाइन्टी माइनस थीटा किसके बराबर होता है, किसके बराबर होता है, कॉट थीटा। तो कॉट थीटा में बदल जाएगा और ये आपका कॉट है तो ये कितना हो जाएगा वन, आ वन हो गया तो वन में आप फिर टेन टेन साठ डिग्री से गुणा कीजिएगा तो कितना होगा, टेन साठ डिग्री होगा। तो टेन साठ डिग्री का वैल्यू अब, अब आपको बताना है टेन साठ डिग्री का वैल्यू कितना होगा, तो रूट का थ्री होता है, तो रूट का थ्री कहाँ पे दिया गया, ऑप्शन आपका सी नंबर में दिया गया। समझ में आ रहा है ना, काफ़ी आसान क्वेश्चन है, ज़बरदस्त क्वेश्चन है ना। फटाफट से लाइक कीजिए, अभी तक चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए जल्दी से। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न है कि निम्नलिखित में से द्विघात बहुपद हैं जिनके शून्यक पाँच और माइनस का तीन है। यहाँ पे देखिए शून्यक दिया गया है, है ना, तो इसके द्विघात बहुपद बनाना है। तो द्विघात बहुपद बनाना है तो इसको क्या करना है, सबसे पहले आपको कि शून्य का योग कर लेना है, यानी कि अल्फा प्लस बीटा बराबर कितना हो जाएगा पाँच और माइनस का तीन कितना हो जाएगा दो, और अल्फा इंटू बीटा कितना हो जाएगा बाबू, इसको गुणा कर लीजिए, पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा पंद्रह, यानी कि अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू निकल गया कितना हम लोग का दो, और इसका निकल गया अल्फा इंटू बीटा का पंद्रह। तो हम लोग का द्विघात बहुपद बराबर क्या होता है, X square minus alpha plus beta, ठीक है, into x plus alpha into beta. तो एक्स स्क्वायर के एक्स स्क्वायर माइनस का माइनस और अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू निकला है एक, ए, टू, और टू में एक्स से गुणा कर देंगे हो जाएगा टू एक्स, और यहाँ निकला इसका अल्फा इंटू बीटा पंद्रह, तो हो जाएगा पंद्रह, यानी कि x square minus two x plus पंद्रह। देखिए कहाँ पे दिया गया है, x square minus two x minus पंद्रह ऑप्शन दिया गया है बी नंबर। हो गया ना बी नंबर, आपको आंसर बिल्कुल ऑप्शन हो जाएगा आपका बी नंबर। चलिए आगे बात करते हैं अगले नंबर प्रश्न की। तो देखिए अगला नंबर प्रश्न काफी जबरदस्त प्रश्न है और प्रश्न क्या है आराम से भी क्या कि यदि वृत्त की जीवा की लंबाई वृत्त की त्रिज्या के बराबर हो तो जीवा केंद्र द्वारा, तो जीवा द्वारा केंद्र पर बनाया गया जो कोण होता है वह क्या होता है। तो ये तो काफी इजी क्वेश्चन है ना, फटाफट बता दीजिए। बिल्कुल इसका आंसर क्या हो जाएगा, आपका ऑप्शन ही हो जाएगा कि साठ डिग्री होता है। कितना डिग्री होता है बाबू, साठ डिग्री होता है। तो याद करके रखिएगा कि साठ डिग्री इसका आंसर हो जाएगा। अगला देखिए बहुत ही बढ़िया प्रश्न। देखिए प्रश्न कह रहा है कि द्विघात बहुपद b x square plus a x plus c बराबर जीरो के विविधकर क्या होगा। विविधकर, यहाँ पे देखिए विविधकर पूछा है, ऐसा ही क्वेश्चन इसमें और था लेकिन उसमें सी का वैल्यू पूछा जा रहा था, लेकिन यहाँ पे विविधकर पूछा जा रहा है। यानी कि आप सभी जानते हैं कि डी बराबर क्या होता है, बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी होता है। लेकिन यहाँ देखिए कब होता है ये, जब, जब यहाँ पे ए स्क्वायर होता है, लेकिन यहाँ पे तो बदल गया है ना, तो बी के जगह ए और ई के जगह बी दिया गया है, तो यानी कि यहाँ पे बी के जगह बी कर दीजिए अभी, तो ए स्क्वायर माइनस का फोर बी सी अब हो जाएगा। तो ए स्क्वायर माइनस का फोर बी सी कहाँ पे दिया गया है, ध्यान से देखिए, ए स्क्वायर माइनस का फोर बी सी ऑप्शन दिया गया है सी नंबर, तो ऑप्शन आपका सी नंबर होगा, है ना। चलिए अगला नंबर प्रश्न देखिए, काफी जबरदस्त प्रश्न है कि समानांतर श्रेणी पाँच कमा आठ कमा ग्यारह कमा चौदह डॉट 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 के प्रथम चौबीस पदों का योग बताना है। देखिए यहाँ पे एस एन बताना है, तो एस एन बराबर क्या होता है, एन बटे two into n minus one into d, तो एन बटे टू यानी कि चौबीस बटे, क्योंकि एन का वैल्यू कितना है यहाँ पे चौबीस है, तो यहाँ पे हो जाएगा कितना चौबीस बटे टू इंटू टू ए, तो टू गुणे ए, टू गुणे ए, ए का वैल्यू कितना है पाँच, अब प्लस कितना N minus one into D, यानी कि एन का वैल्यू कितना है बाबू चौबीस, तो चौबीस में से आपको वन घटा देना है और आपको डी से गुणा कर देना है। डी कितना है आपका आठ में से पाँच चला जाएगा, दूसरा पद में से पहला पद हो जाएगा तीन, तो हो जाएगा यहाँ पे तीन। काफ़ी ईजी है, देखिए ध्यान से समझते हैं। यहाँ पे कटेगा कितना होगा बारह, और यहाँ पे देखिए हो जाएगा दस, पाँच दूनी दस, आप प्लस चौबीस में से घट गया तेईस, और तेईस में तीन से गुणा किए तो कितना आया तेईस में तीन से तो उनहत्तर। अब देखिए दस और उनहत्तर कितना हो गया उनासी, और जब उनासी में आप बारह से गुणा कर दीजिएगा, अब तो उनासी में बारह से गुणा कीजिए कितना होगा आपका नौ सौ अड़तालीस, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। समझ में आ रहा है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है, बस आपको थोड़ी सी दिमाग लगानी है और सॉल्व कर देनी है। अगला देखिए सबसे बढ़िया प्रश्न कि थ्री ए बराबर दिया गया है नब्बे डिग्री, तो सेक ए का वैल्यू बताना है। तो ए का वैल्यू सबसे पहले निकाल लीजिए, तो ए बराबर क्या हो जाएगा अब नब्बे बटे तीन हो जाएगी, यानी कि कटेगा कितना होगा तो यहाँ पे तीस होगा, ठीक है, नब्बे में ती, तीन से भाग दीजिएगा तो तीस होगा, यानी कि ए का वैल्यू आ गया तीस। तो सेक जो है अब आपको तीस का वैल्यू बताना है, क्योंकि सेक ए पूछ रहा था तो ए का वैल्यू तो हम लोग को निकाले तीस, तो सेक तीस अब बताना है आपको। तो सेक तीस का जो वैल्यू होता है वो सेक तीस का वैल्यू कितना होता है फटाफट ये बिल्कुल, तो ये होता है दो बटे रूट थ्री, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका डी नंबर हो जाएगा। समझ में आ रहा है क्या हो जाएगा ऑप्शन आपका डी नंबर हो जाएगा, बस सेक तीस का वैल्यू का बताना था। चलिए आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। देखिए अगला प्रश्न क्या है कि दो क्रमिक सम संख्याओं का महत्तम समापवर्तक क्या होता है। आपको बार बार बताया है कि दो जो होता है सम समापवर्तक, दो क्रमिक सम संख्याओं का महत्तम समापवर्तक कितना होता है दो होता है, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा ए नंबर इसका आंसर हो जाएगा। अगला देखिए अगला प्रश्न है कि साइन अड़तालीस डिग्री माइनस का कॉस बयालीस डिग्री का वैल्यू क्या होगा। कुछ भी नहीं करना है यहाँ पे, बस एक मान को चेंज कर लीजिए, यानी कि साइन नब्बे माइनस का कितना बयालीस हो जाएगा, अड़तालीस को चेंज कीजिएगा तो अब माइनस का कॉस का कितना डिग्री बाबू तो बयालीस डिग्री। अब देखिए इसको बदलिएगा तो साइन नाइन्टी माइनस थीटा किसका होता है कॉस थीटा, तो कॉस थीटा यहाँ पे भी आ जाएगा और कॉस थीटा यहाँ पे है तो ये कट जाएगा, तो हो जाएगा कितना, यानी कि कॉस बयालीस डिग्री यहाँ पे भी कॉस बयालीस डिग्री यहाँ पे भी, तो कट जाएगा कितना आ गया जीरो आ गया, तो जीरो आपका आंसर क्या होगा ऑप्शन नंबर बी हो गया। अगला देखिए इसको आपको बनाना है, देखिए काफ़ी ज़बरदस्त है, आप इसे सॉल्व कीजिएगा, थोड़ी सी आपको बस हिंट्स कर देते हैं। यदि त्रिभुज एबीसी के शीर्षों के नियामक अगर दो कमा तीन और बी बराबर चार कमा पाँच और सी बराबर सात कमा दो है तो त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल बताना है। और क्षेत्रफल आप निकाल लीजिएगा कौन से क्षेत्रफल वाले जो आपका है ना त्रिभुज वाला जो आपका निर्देशांक जो मिति है उसमें आपको क्षेत्रफल निकालने वाला है, तो उससे आप निकाल लीजिएगा। ए बी और सी का वैल्यू दिया गया, बाबू इतना कष्ट कीजिए फटाफट से। देखिए इसे हम सॉल्व कर देंगे तो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगी, और वैसे सब कीजिएगा आपका वही आंसर आएगा, आपको बस आंसर बता देते हैं प्लीज़, इतना तो आपको थोड़ी सी मेहनत करना पड़ेगा बाबू, आपको बता देते हैं है ना। इसका आंसर जो हो जाएगा आपका निकल के आएगा सिक्स आएगा, ठीक है, सिक्स वर्ग इकाई आएगा। कितना बाबू? सिक्स वर्ग इकाई आएगा। और यही क्वेश्चन आपको सीधे परीक्षा में पूछा जाता है, बदला नहीं जाता है अगर ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो, है ना, मतलब अधिकतर बार देखा गया है यही चीज़। तो इसको आपको कितना हो जाएगा? सिक्स वर्ग हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, काफी कमाल का प्रश्न है कि cos theta into tan theta बराबर क्या होता है। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो जल्दी से कीजिए, फटाफट के लिए पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, और लाइक नहीं किया तो जल्दी से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो देखिए इसको कैसे बनाइएगा, देखिए कॉस थीटा तो कॉस थीटा रहने दीजिए और टेन थीटा को बदल दीजिए किसमें, साइन थीटा बटा कॉस थीटा में, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि साइन थीटा बटा कॉस थीटा होता है। तो ये कॉस थीटा से कॉस थीटा आप कट जाएगा, बचेगा क्या चीज़, केवल साइन थीटा। तो साइन थीटा क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और अगला देखिए आपका पचास प्रश्न यहाँ पे हुआ कंप्लीट। प्रश्न कह रहा है कि यदि दो वृत्त एक दूसरे को अंतः स्पर्श करती है तो उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाओं की संख्या क्या होगी, फटाफट बताइए। काफी इजी क्वेश्चन है बिल्कुल। तो उभयनिष्ठ जो स्पर्श रेखाओं की संख्या होगी वह एक होगी, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। क्या होगी बाबू? एक।